नमस्कार दोस्तों, मैं विकास स्वागत करता हूं आप सभी का एक और नई अपडेट में। दोस्तों आज की जो नोटिफिकेशन लेके आए हैं CSPHCL की तरफ से, Chhattisgarh state power holding company limited की तरफ से नई वैकेंसी आ चुकी है दोस्तों। इसमें जूनियर इंजीनियर की पोस्ट आप सभी के लिए निकली हुई है। इसमें जो वैकेंसीज निकली हुई दोस्तों, इसमें 250 से ज़्यादा पोस्ट निकली हुई है और सभी ब्रांच आप यहाँ देख सकते हैं कि एलिजिबल रहने वाली है। और यदि आप चाहते हैं कि आपको फुल डिटेल मिले कि किस तरीके से आपको अप्लाई करना है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में पता लगे, है ना, कितनी सैलरी आपको यहाँ पर मिलने वाली है, क्या एज लिमिट रखी गई है, तो आप वीडियो को पूरा एंड तक देखिए ताकि आपको हर एक चीज़ समझ में आ जाए। इसी के साथ हम आज की वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, ये रहा इनका Official Notification. यहाँ पर लेटेस्ट डेट आप देख सकते हैं, बाईस सितंबर को नोटिफिकेशन आ चुका था, लेकिन जो इसकी एप्लीकेशन स्टार्ट हुई है वो उनतीस सितंबर दोपहर बारह बजे से होने वाली है, मतलब आज से बारह बजे होने वाली है। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं जूनियर इंजीनियर की पोस्ट निकली हुई है, काफ़ी बढ़िया रिक्रूटमेंट है, टू फिफ्टी से ज़्यादा वैकेंसीज आप सभी के लिए यहाँ पर निकली हुई है दोस्तों। यहाँ पर जो लास्ट डेट होने वाली है वो अट्ठाईस अक्टूबर होने वाली है। इस चीज़ को ध्यान में रखना है, आपके पास पूरा एक महीना है, आप आराम से इसको फॉर्म को फिल आउट कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की, जिसमें हम बात करेंगे इंक्लूडिंग बैकलॉग के लिए। ठीक है, सबसे पहले हम वैकेंसीज है यहाँ पर इलेक्ट्रिकल के लिए वन सेवेंटी थ्री वैकेंसीज है, जिसमें अनरिजर्व कैटेगरी के लिए एक सौ पंद्रह वैकेंसीज है। इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए दस वैकेंसीज है, कंप्यूटर साइंस के लिए दस वैकेंसी है। ठीक है, ये वैकेंसी जो निकली हुई है दोस्तों वो है आपकी C S P D C L की तरफ से। ठीक है ना, अब यहाँ पर जो C S P G C L, ये इनके ही डिपार्टमेंट है, आपको यहाँ पर टेंशन लेने वाली बात नहीं है। मैं आपको वन बाय वन सभी चीज़ें यहाँ पर बताने वाला हूँ। नेक्स्ट वैकेंसी से यहाँ पे इलेक्ट्रिकल के लिए, जिसमें अट्ठाईस पोस्ट है टोटल। इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए तीन वैकेंसी है, कंप्यूटर साइंस के लिए दो वैकेंसी है। मैकेनिकल के लिए यदि हम यहाँ पर बात करते हैं तो सत्ताईस वैकेंसी से, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए दो वैकेंसी से आप यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, इलेक्ट्रिकल ब्रांच जिसमें C S P T C L में वैकेंसी से, इसमें आठ वैकेंसी से, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए यहाँ पर चार वैकेंसी से, और सिविल जिसमें आप तीनों जगह पर आप अप्लाई कर सकते हैं, मतलब इनका अलग अलग डिपार्टमेंट है ये, इसमें फोर्टी वैकेंसी से दोस्तों। ये जो वैकेंसीज निकली है दोस्तों काफ़ी बढ़िया वैकेंसीज है, इसमें आपको जरूर से अप्लाई करना चाहिए क्योंकि बम्पर भर्ती इसको हम बोल सकते हैं। ठीक है ना, अब यदि हम बात करते हैं यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसी से ये चेंज हो सकती है, इसमें आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं है। जूनियर इंजीनियर की पोस्ट आपको यहाँ पर मिलने वाली है दोस्तों। ठीक है ना, यदि हम बात करते हैं यहाँ पर मिनिमम क्वालिफिकेशन की, ये देखिए यहाँ पर इन्होंने क्लियर लिखा हुआ है दोस्तों कि तीन साल का डिप्लोमा चाहिए आपका इलेक्ट्रिकल ब्रांच में, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स में हो सकता है, इलेक्ट्रिकल या इंस्ट्रूमेंटेशन में हो सकता है। ठीक है ना, या आपका इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में हो सकता है, कंप्यूटर साइंस में हो सकता है, मैकेनिकल के साथ साथ प्रोडक्शन इंजीनियरिंग वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपने यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स या इलेक्ट्रॉनिक्स टेलीकम्युनिकेशन से भी किया हुआ है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर सिविल इंजीनियरिंग वाले भी अप्लाई कर सकते हैं जिनका तीन साल में डिप्लोमा यहाँ पर कंप्लीट हुआ है। ठीक है दोस्तों, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। और आपका जो इंजीनियरिंग डिप्लोमा है वो आपका A I C T E approved होना चाहिए यहाँ पर। ठीक है, अब यदि हम आगे बात करते हैं इसमें जो सैलरी मिलने वाली है आपको दोस्तों, वो सैलरी भी आपको अच्छी मिलने वाली है। जो आपका इनिशियल पीरियड रहेगा उसमें आपको यहाँ पर thirty five thousand four hundred rupees मिलने वाली है और उससे ज़्यादा ही आपको सैलरी प्रोवाइड होने वाली है। तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर आपको यहाँ पर रखा जाएगा। अब यदि हम आगे बात करते हैं एज लिमिट की, तो मिनिमम एज यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उन्नीस साल रखी गई है, मैक्सिमम एज यहाँ पर फोर्टी ईयर्स रखी गई है अनरिजर्व कैटेगरी के लिए और फीमेल कैंडिडेट के लिए फोर्टी फाइव ईयर्स रखी गई है O B C, S C, S T candidate के लिए, ठीक है ना। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, इन्होंने क्लियर लिखा हुआ है कि यहाँ पर जो वैकेंसीज निकली हुई है ओनली फॉर यहाँ पर छत्तीसगढ़ वाले ही अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। डोमिसाइल ऑफ छत्तीसगढ़ स्टूडेंट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसलिए हम आपको दोस्तों क्लियर बोलते हैं कि वीडियो को आप पूरा देखिए, चार से पाँच मिनट का एक वीडियो होता है, आप हर एक चीज़ को देखेंगे तो आपको किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब हम आगे बात करते हैं, आपका आपको रिजर्वेशन भी प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है ना। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको इस फॉर्म को फिल करने के लिए फ़ीस प्रोवाइड करनी पड़ेगी। जूनियर इंजीनियरिंग की पोस्ट के लिए अनरिजर्व ओबीसी के लिए एक हज़ार रुपये, एस सी एस टी के लिए यहाँ पर सात सौ रुपये रखी गई है, ठीक है ना। आप किसी भी तरीके से यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं, आपको यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। आपका यहाँ पर सी बी टी होने वाला है, दो घंटे का ऑनलाइन टेस्ट होगा जिसमें सौ क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है ना। अपने अपने सब्जेक्टिव क्वेश्चन से और प्रोफेशनल सब्जेक्ट के दोनों तरफ से क्वेश्चन आपके यहाँ पर होने वाले हैं, ठीक है ना। इस चीज़ को आप यहाँ पर ध्यान में रखना है। अप्लाई करने के लिए अप्लाई लिंक हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, आप आसानी से जाकर वहाँ को ज्वाइन करके वहाँ पर ज्वाइन करके आप अब अप्लाई कर सकते हैं। किसी प्रकार की आपको कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी उसमें नहीं आने वाली है, ठीक है। यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम लगती है, कोई क्वेरी रहती है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं सभी दोस्तों की रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से आप सभी चीज़ें यहाँ पर देख सकते हैं, सभी चीज़ें उन्होंने बताई है, कौन कौन सी चीज़ें आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना है, ये सारी चीज़ें उन्होंने यहाँ पर दी हुई है, ठीक तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो I think दोस्तों आपको आज की ये पूरी वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching.